हेलो नमस्ते जी, कैसे हैं सब? आ जाओ कोफ्ते खा लो, कोफ्ते बना रही हूँ। और कोफ्ते मैं बना रही हूँ dinner में। Dinner में बनेगी कोफ्ते की सब्जी और खीर, रोटी, सलाद। किसी को रायता मट्ठा पीना होगा तो वो भी बन जाएगा। और आज आ रहे हैं कौन, समझ ही गए होंगे आप लोग। आज आ रहे हैं पायल के पापा। तो मैं dinner की तैयारी कर रही हूँ, अभी आए नहीं है। और खीर बन रही है अभी। देखो कोफ्ते बना लिया है, प्याज काट लिया है, इसमें टमाटर वो रख दिए पीस के और छोक दूंगी। इधर दूध गर्म हो रहा है और इधर बन रही है खीर। अभी दूध ही चढ़ाया है, चावल भिगो रखे हैं, अब डाल लूँगी इनको चावलों को। तो ये कोफ्ते बन गए हैं, इन्हें छोक देती हूँ। तेल गर्म होने के बाद, तेल तो गर्म ही था, जीरा डाल दिया, प्याज डाल दी, भून लिया है। तो वो मैं अब इसमें मैंने टमाटर डाल दिए हैं। टमाटर मैंने पीस के रख रखे थे, वो मैंने आपको दिखाया था पहले ही। और ये इधर साइड में बन रही है खीर। एक गैस पे दूध गर्म हो रहा है और एक पे बन रही है खीर। और जब ये आते हैं या अभय आता है ना, खाना बनाने में इतना मन लगता है, मतलब इच्छा होती है कि कुछ अच्छा सा बनाऊं। तो आज फ्राइडे भी था तो मैंने सोचा कि चलो खीर भी बना लेते हैं, फ्राइडे है, भोग भी लग जाएगा और खाने में मीठे में खीर हो जाएगी। वैसे तो बहुत मीठा रखा है घर में। और देखो अब मैं खीर में ड्राई फ्रूट डाल दिए हैं थोड़े से चावल डालने के बाद, और थोड़ी बनाई है, ज़्यादा नहीं बनाई है। इधर तड़का भी तैयार है, इसमें डाल देती हूँ पाइल पानी बॉईल आने के बाद डाल दूँगी कोफ्ते। देखो कोफ्ते बन गए हैं। देखो बनाने में तो काफ़ी टाइम लगता है, लेकिन वीडियो में पूरा कवर नहीं किया जाता, बहुत लंबी वीडियो हो जाती है, तो इसलिए बस छोंकते हुए दिखाया। और फिर ये मैंने इसमें ट्रांसफ़र करके रख लिए हैं, कोफ्ते बन के तैयार। और ये साथ साथ में दही बनाने के लिए जामन लगा दिया है दूध में, दही भी बना दूंगी। अभी बाकी सारे बर्तन वगैरह साइड में रख दूंगी। और मैंने रायता भी बना लिया है बूंदी का।
तो कोफ्ते हैं, खीर है, बूंदी का रायता बन गया है। रोटियाँ सेक के रख दूँगी, क्योंकि वो अभी रास्ते में है, थोड़ा टाइम लगेगा आने में। और खीर भी रेडी हो गई है। और खीर को ना मैं ठंडा कर दूँगी, क्योंकि वो ठंडी खीर खाते हैं। सलाद भी काट दिया पायल ने। देखो मैंने रोटियाँ भी सेक दी हैं। तो जब तक वो आते हैं तब तक मैं अपना थोड़ा सा काम कर लेती हूँ। काम मैंने निपटा लिया है खाने का सारा। और ये मैं सब्ज़ी लेके आई थी तो इनको सबको क्लीन करके रख लेती हूँ। ये मूली के पत्ते तो अभी धोकर नहीं रखूँगी, क्योंकि ना फिर ये सुबह तक ख़राब हो जाते हैं कई बार पत्ते वाली सब्ज़ी। तो उसे सूखी पन्नी में मैंने रख दिया है। कल बनेगी ये, कल या परसों जब भी बनेंगे। और ये प्याज लेके आई थी वो भी रख दिया। और ये अब बाकी सारी सब्ज़ी मैं निकाल लूँगी धोने के लिए, क्योंकि धो के सुखा के तभी मैं फ्रिज में रखती हूँ। फिर फटाफट बना लेते हैं, ऐसा नहीं रहता कि भाई धुली नहीं है। और ये क्या बोलते हैं, भिंडी वगैरह तो पहले ही धो के रखते हैं तो आसानी हो जाती है सब चीज़ों को बनाने में। क्योंकि भिंडी को धुलने के तुरंत बाद काटते हैं तो वो राल से ज़्यादा छोड़ती है। तो मैं फटाफट सारे ये सब्जियाँ वब्जियाँ धो दूँगी तो मेरा काम इजी हो जाएगा फिर। और ये धोते समय ही जितना भी एक्स्ट्रा पार्ट होता है ना सब्ज़ी का, मैं काट देती हूँ, क्योंकि फ्रिज में और एक्स्ट्रा ही जगह घेरते हैं फिर ये। और ये मिर्च और भिंडी टोकरी में ही है तो इन्हें मैं ऐसे टोकरी में ही धो दूँगी अच्छे से। और इसी में टोकरी में मैं डाल दूँगी टमाटर सारे। तो सब्ज़ी धो के रख दी है और ये उनके लिए मैं खीर कटोरी में करके फ्रीजर में रख देती हूँ ताकि ठंडी हो जाएगी। वो बिल्कुल ठंडी खीर खाएँगे तो इसलिए मैंने फ्रीजर में रख दिया थोड़ी देर के लिए। अभी थोड़ी देर पहले वो आ गए थे, हाथ मुँह धो लिए हैं तो अब मैं लगा रही हूँ खाना। खाना लगा क्या रही हूँ, लग गया है। ये मैंने शक्कर भी रख लिया और शक्कर से खाएँगे, रोटी सिक गई है। देखो ये कोफ्ते हैं, खीर है, रायता है और टमाटर, प्याज और शिमला मिर्च की सब्ज़ी है जो साइड डिश होती है। तो अभी खाने के लिए बैठ गए हैं, यहीं रूम में ही खा रहे हैं, मैं, पायल और वे हैं। अब नेक्स्ट डे शुरू हो गया है सैटरडे। नीचे का काम ख़त्म करके मैं आ गई हूँ ऊपर, क्योंकि उनके कपड़े थे धुलने थे तो मशीन तो मैंने सुबह ही लगा दी थी। अब मैं सुबह मशीन लगाने के बाद फिर नीचे काम करती रही तो अब ये सारे धुल गए थे। तो बीच बीच में मैं निकालती भी रही इनको। बस इनको सुखाने के बाद अब नाश्ते की तैयारी करनी है। कपड़े सारे धुल गए हैं और अभी रेनू भी नहीं आई है तो उससे पहले ही मैंने कपड़े वपड़े सारे धो के तैयार कर दिए हैं, ताकि फिर ना बार बार ऊपर नीचे और फिर जब वो सफाई करती है तो फिर पोचे में बार बार नहीं घुमा जाता। तो अभी मैं इनको सुखाऊँगी ऊपर और फिर आके इनको सबको नाश्ता देती हूँ। तो जी अब नाश्ते में मैंने बनाए हैं सैंडविच।
राजमा उबाला था तो उसी में दो आलू उबाल लिए थे, उसमें टमाटर प्याज वगैरह काट के मेयोनीज वगैरह लगा के सैंडविच बना दिए। और अब मैं कर लेती हूँ लंच की तैयारी। ये तो दोनों चले गए हैं मार्केट, पायल और उसके डैडी। तो मैं लंच की तैयारी कर देती हूँ। लंच में मैं बना रही हूँ राजमा और ये साइड डिश में बना रही हूँ मैं प्याज, मिर्च और करौंदे। ये सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है। मुझे लगता है सभी ऑलमोस्ट बनाते ही हैं इस सब्ज़ी को। आप किसी से भी पूछें कि करौंदे और प्याज हाँ हमने भी छोंक रखे हैं, हमने भी सभी बोल देंगे क्योंकि सभी के घर में इनको छोंक के रखते हैं। तो ये मैंने साइड में तेल चढ़ा दिया और इसमें मैंने तीनों चीज़ डाली है, थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा मेथी और थोड़ा सा अजवाइन। और प्याज डाल दिया अच्छे से इनको मिक्स कर दूँगी। और उधर साइड में प्याज भुन रही है राजमे के लिए। तो और टमाटर और वो सब मैंने काट के रख रखे थे, वो भी मैंने मिक्सी में पीस के रख रखे हैं, ये मैं डाल दूँगी। अदरक, हरी मिर्च और टमाटर का पेस्ट। तो ये राजमे की तैयारी हो रही है राजमे की सब्ज़ी की और इधर बन रही है ये प्याज वाली सब्ज़ी। और मैं बनाऊँगी वेजिटेबल पुलाव और रोटी और रायता। मीठे में देखते हैं क्या होगा, रात तो खीर थी। और अभी मैंने इसमें मिर्च भी डाल दी है और थोड़ी देर इसे भून लेंगे। और ये बहुत टेस्टी लगती है। एक करौंदे अभी मैंने यहीं रख दिए हैं, काट के रख रखे हैं। और कल से इतना अच्छा मन लग रहा है घर में, क्योंकि ऐसा लगता है ये बनाऊँ ये बनाऊँ। और जब मैं पायल होते हैं ना, फिर कुछ भी सब्ज़ी हो और चलो इससे ही खा लेंगे, कुछ नहीं बना रहे। अब बनाने में भी जी जब ही लगता है जब खाने वाले हों। जब कोई खाने वाला तो है नहीं, बना के क्या करें। और मुझे तो पता नहीं कि बहुत ही कम सा शौक हो गया है खाना खाने का। बहुत ही मतलब बहुत साधारण खाना खाने लगी हूँ मैं तो बिल्कुल ही नहीं मतलब चूज ही नहीं रही बिल्कुल भी कि तो अब बस अब नमक भी डाल दूँगी, इसमें भी मैंने सब सब मसाले डाल दिए हैं। नमक डाल दिया है, मिर्च, हल्दी, वो सूखा धनिया डाला था, मिर्च डाली है और ये एक चम्मच डाल दूँगी मैं इसमें किचन किंग मसाला राजमे की सब्ज़ी में। आप चाहे तो डालें, नहीं तो गरम मसाला भी डाल सकते हैं, इच्छा है आपकी, चाहे जो डाल सकते हैं। और आज इतना अच्छा टाइम स्पेंड हो रहा है क्योंकि कुछ करने के लिए है नहीं तो सुबह जल्दी काम निमट जाता है, पूरा दिन फिर ऐसे ही बोर से होते रहो, कुछ काम नहीं होता एक्स्ट्रा घर में। तो आज मन लग रहा है खाना बनाने में। अब सब ये मसाला भुन गया था तो मैंने राजमा भी डाल दिया, थोड़ा सा पानी डाल दूँगी इसमें क्योंकि थोड़ी सी पतली सब्ज़ी चाहिए मुझे, चावल के साथ खानी है।
इधर प्याज की सब्ज़ी भी भुन गई है, लेकिन अभी इसको मैं पाँच मिनट और पकाऊंगी। तो इसको मिक्स करके मैं ढक दूँगी। और देखो ये वेजिटेबल पुलाव के लिए तैयारी की मैंने एक गाजर काट ली है, एक चम्मच मटर है और एक चम्मच है स्वीट कॉर्न। और सब्ज़ी बन गई है, इसमें मैंने हरा धनिया डाल दिया और ये ट्रांसफ़र कर लिया है बोल में। अब मैं पुलाव बनने के लिए रख देती हूँ। इसके लिए मैंने थोड़ा सा पानी लिया है, बहुत ज़्यादा नहीं बना रही हूँ तो इसलिए थोड़ा ही पानी लिया है। पानी गर्म हो गया था तो मैंने सब्जियाँ इसमें डाल दी हैं और इसको ढक के एक बॉईल आने तक और पका लूँगी। देखो बॉईल आ गया है सब्जियों में। अब इसमें डाल देती हूँ चावल और मंदी गैस करके ढक दूँगी जब तक चावल थोड़े से गल जाएंगे आधे। देखो लगभग आधे चावल गल गए हैं तो अब इसमें मैं डाल दूँगी आधा नींबू। इससे ना चावल चिपकेंगे नहीं, एक दूसरे से अलग अलग रहेंगे। ये भी एक टिप है और चावलों का कलर बिल्कुल सफ़ेद हो जाएगा। तो इसे आप ट्राई कर सकते हैं। देखो पुलाव बन गया, देखो कलर देख सकते हैं आप कितना अच्छा आया है। वाइट चावलों में सब्जियां कितनी अच्छी लग रही हैं। और इसमें अब मैं एक लेयर चावल की डाल के एक चम्मच घी डाल दूंगी और अब फिर एक चम्मच घी डाल दूंगी, ऊपर से फिर चावल डाल दूंगी। बस इतने ही बनाए हैं। और ऊपर से फिर एक चम्मच घी डाल दूंगी। इससे ना ये बिल्कुल अलग अलग रहेंगे, चिपकेंगे नहीं बिल्कुल भी। वैसे तो बासमती है, वैसे भी नहीं चिपकते हैं। और काम करके बहुत थक गई थी, प्यास लग रही थी तो पानी पी रही हूँ उधर। अब वो आने वाले भी हैं तो फिर खाने की तैयारी भी करूँगी। आ गई शॉपिंग करके?
नहीं।
अच्छा नहीं आई, क्या लाई है?
जूते और आप एक रिपोर्ट कार्ड।
अबे का रिपोर्ट कार्ड और जूते। और इसमें क्या लाई है?
कुल्फी।
कुल्फी फालूदा।
हाँ
ओहो, मोटी हो जाएगी खा के।
एक ही तो लाए।
दो है ये तो।
तो मम्मी मत खाओ।
ठीक है, मैं नहीं खाऊंगी। ये मैंने लगा दिया प्लेट। रायता है, घिया का रायता बनाया आज मैंने। ये राजमे की सब्जी है, ये प्याज मिर्च वाली, ये चावल है, ये रोटी है। पायल रायता नहीं खाती, ये पायल की प्लेट है। और मुझे रोटी नहीं खानी है तो ये मेरी प्लेट है। रायता है, चावल है, सब्जी है और राजमे वाली सब्जी है। तो जी आ जाइए, आप भी खा लीजिए। और मैंने खाना लगा दिया है। और कलरफुल पुलाव देख के पायल खुश हो रही है बहुत, अपने डैडी से बात कर रही है और मुझसे भी कुछ पूछ रही थी। तो आ जाइए जी, आप भी खा लीजिए। और आपको कैसा लगा पुलाव बताना ज़रूर।
और मीठे में है फालूदा, जो पायल लेके आई थी। वो तीन गिलास लेके आई थी, पन्नी में दो ही दिखा रखे थे उसने, लेकिन तीन लाए थे। मैं मना भी कर रही थी कि मैं नहीं खा रही, लेकिन वो मानने नहीं, कह रहे नहीं सब खाएंगे, सबके लिए आया है, तो इसलिए सब फालूदा खा रहे हैं। आ जाइए आप भी खा लीजिए मीठा। और यही छोटी छोटी खुशियाँ होती हैं परिवार में एंजॉय करने के लिए, और क्या, मतलब घर में बैठ के सब अच्छा बनाओ, अच्छा खाओ। मुझे बहुत कम अच्छा लगता है बाहर जाना या खाना बाहर जाके। जाती तो हूँ, ऐसा नहीं है कि नहीं जाती, लेकिन जो एंजॉय आप घर में कर सकते हो, मतलब साफ़ सुथरा एकदम फैमिली के साथ टाइम बिताना, क्वालिटी टाइम होता है ये। और अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करके बताएं कि आपको कैसे लगे मेरे व्लॉग। channel पर पहली बार आएँ तो channel को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।